हेलो फ्रेंड, नमस्कार, मेरे इस चैनल में आप सबों का स्वावत है, आज हम बनाएंगे मसाला काजू, वैसे तो काजू बिना मसाले की भी अच्छा लगता है, भुना हुआ काजू में अगर मसाला पढ़ जाए, तो और भी स्वदिष्ट हो जाता है, आईए मसाला काजू बनाते हैं, इसके लिए हमें पचास ग्राम काजू लेना है, दो तीस्पून घी, आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच पेपर पाउडर, और पुदिना पाउडर आधा चम्मच, इसे मैंने हरे पुदिने को पानी से धो कर धूप में सुखा कर चूर कर पाउडर बनाया है, और लाश्ट में नमक, यहाँ पर नमक साधा नमक और काला नमक का उपयोग किया जा रहा है, नमक हमें स्वाद अनुशार डालना है, सबसे पहले इंडेक्शन में पेन चड़ाएं, उसे अन कर दें, अब उसमें दो चम्मच घी डाल दें, घी जब गर्म हो जाए, तो इसमें काजू डाल दें, घी हमारा गर्म हो जुका है, अब इसमें काजू डालें, अरिसे चलाते रहें, अरिसे चलाते रहें, इसे धीमा आज में भुने, काजू गोल्डन ब्राउन हो चुका है, अब हम इसमें एक एक करके मसालम को डालेंगे, सबसे पहले, चाट मसाला डालें, उसके बाद गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, पेपर पाउडर, और इन सभी मसालों को अच्छी तरह मिला लें, स्टोब ओफ कर दें, और इसे चलाते रहें, अब इसमें पूदीने की पाउडर को डाल दें, और नमक डाल दें, और मसालों को पोट होने तक इसे यहीं हलके हाथों से चलाएं, अब हमारा मसाला काजू तयार हो चुका है, इसे अब सर्वी बॉल में रख कर सर्व करें, मसाला काजू बनकर तयार है, अब यह खाने के लिए आप इसे सर्व कर सकते हैं, आप इसे बनाएं, खाएं और अपने मित्रों को खिलाएं, थैंक यू फॉर वाचिक मैं वीडियो, प्लीज लाइक, सेर और सब्सक्राइब, बाई बाई